तो अभी हमारी साधना में, उपासना में त्रुटि है। अभ्यास योग युक्तेन, क्या? चेतसा नान्य गामिना, आपका चित्त पंग हो जाए, जाए ही ना, जाने की सामर्थ्य ना रह जाए, यह है साधना का स्वरूप। भगवत प्राप्ति क्रियाओं से नहीं, चिंतन से होती है। सत क्रियाओं से असत क्रियाओं का त्याग और सत क्रिया के फलस्वरूप आराध्य देव के चरणारविंद की चिंतन वृत्ति का जागृत हो जाना, ये साधना का फल है, ये उपासना का फल है। गदगद सुर नयना सजल दंपति रस रहे भीन, यही गति वृंदा विपिन में फिरे प्रेम तन लीन। ये सब साधना का फल है। आराध्य देव के चिंतन में रोमांच हो रहा है, पुलकावली बढ़ रही, अश्रु प्रवाह हो रहा है, वृंदावन की वीथियों में युगल चिंतन में डूबा हुआ है। ये जीवन का, साधना का परम लाभ है। चेतसा नान्य गामिना, हमारा चित्त कहीं और जाए ना, तो इसका परिणाम परमम दिव्यम, जो परम दिव्य है, परम पुरुष है, हे पार्थ, बार बार चिंतन के प्रभाव से उनकी प्राप्ति हो जाती है। पुरुषम परमम दिव्यम याति पार्थानुचिंतयन, अनुचिंतयन, जो चिंतन कर रहे हैं बार बार, अनुमान बार बार, अनुस्मरण, बार बार स्मरण करना, बार बार चिंतन करना। अगर हमारा आंतरिक चिंतन प्रभुमय नहीं हो रहा है तो हमें बहुत विकल होना चाहिए, संतोष नहीं होना चाहिए इस बात में, क्योंकि अगर संतोष कर लोगे साधना में तो साधना रुक जाएगी। संतोष सुख दुख में, जैसी परिस्थिति आई है, चाहे वो सुखद हो या दुखद, जथा लाभ संतोष सदा काहू सो कछु न चाहोगो। मेरे आराध्य देव ने जैसी मेरी परिस्थिति की रचना कर दी है, विधान कर दिया, उसी में मैं संतुष्ट हूं। ये सुख दुख के लिए, भजन के लिए नहीं। भजन के लिए तो इतनी व्याकुलता चाहिए। तद विस्मरणे परम व्याकुलते थी। यदि कहीं आधे पल के लिए भी आराध्य देव का किसी कारण से विस्मरण हो रहा है तो परम व्याकुलता आ जानी चाहिए। इसका फल क्या होगा? बोले परमम पुरुषम दिव्यम याति पार्थानुचिंतयन। जब कोई ऐसे चित्त से चिंतन करता है, अनुचिंतन, बार बार चिंतन, अव्यावृत भजनात्, अखंड भजन, एक बार पकड़ाना होता है मन को, ये ज्यादा परिश्रम की बात नहीं है, इसमें थोड़ी लालसा की बात है। अगर कहीं कृपा से लालसा जागृत हो जाए भगवत प्राप्ति की, साधु संग की कृपा से भजन की वृत्ति जागृत हो जाए, हमारा हृदय इस बात के लिए लालायित हो जाए कि अब बहुत समय हो गया, अब तो बस प्रियालाल को ही प्राप्त करना हमारा हृदय का उद्देश्य होगा। इसमें दम है, इसमें सामर्थ्य है कि आपका चिंतन बदल देगी। एक बार इसको पकड़ाना होता है। बहुत कृपा है मन की। जिस मन को धिक्कार दिया जाता है, हम आपको बताते हैं वो बहुत कृपा कर रहा है। उसको पकड़ा दो एक बार नाम, एक बार रूप, एक बार चरणों का आश्रय, एक बार लीला का रसास्वादन, फिर ये जाने वाला नहीं। जैसे हमने इसे विषय सुख पकड़ाया तो इतना प्रयास करने पर भी ये नहीं छोड़ पा रहा। ऐसे ही यदि गुरु कृपा से, भगवत कृपा से एक बार इसे हम नाम पकड़ाया दें, बस फिर हमारा काम बन जाएगा। ये छोड़ता नहीं, ये सच्ची बात कह रहा हूं। ये अभी आप पकड़ा नहीं पाए हैं, विषय ही पकड़े हैं, इसलिए आपको लगता है कि भजन में मन नहीं लगता, भजन कैसे होगा, ये तो बड़ा कठिन है। पर हम आपको कह रहे हैं कठिन भजन नहीं है, कठिन है लालसा। ये लालसा यदि जागृत हो जाए श्यामा श्याम से मिलने की, या संसार से मुक्त होने की, या परम सुख प्राप्ति की, और वो पूर्ति होती है भजन से, और भजन की चाह प्रकट हो जाए और हम भजन पकड़ा दे मन को, बस हो गया काम। सच्ची मानिए, जागते सोते उठते बैठते, शौच में अशौच में, कैसी भी परिस्थिति हो, प्रणाम है मन को, धन्यवाद है मन को कि उसने अपने स्वभाव का बर्ताव यहां भी किया। मन का स्वभाव जिसे पकड़ लेता है और छोड़ने की चेष्टा करने पर भी हम उससे नहीं छुड़ा पाते। यही स्वभाव हमारे काम आ गया। मन की यही वृत्ति हमें निहाल कर दी, इसका स्वभाव हमारे काम आ गया। गुरु कृपा से जब इसको नाम मंत्र पकड़ा दिया गया, आह, कभी-कभी मन को प्रणाम करने का बार-बार मन होता है। ओ, आप कहोगे दो मन होते हैं, हाँ, एक असतवृत्ति का, एक सतवृत्ति का, और उसी दोनों मन को तदात्म भाव से स्वीकार किया हुआ वो आत्मस्वरूप बार बार सत मन को प्रणाम करता है। कैसी इसकी वृत्ति है, आश्चर्य होता है, कोलाहल मच रहा है, वो मंत्र को ऐसे जागृत करता है कि एक क्षण के लिए विस्मरण नहीं, न नींद है न जागृत अवस्था है, केवल मंत्र, केवल नाम छाया हुआ है, न सो रहा है न जग रहा है, एक अजीब स्थिति, उन्मनी अवस्था। आप पकड़ाइए तो मन को नाम, घबरा रहे हैं आप, एक बार इससे पकड़ा दीजिए, दिखा है, बता रहे हैं आपको कि हम बार बार धन्यवाद देते हैं मन को, जरा सा विक्षेप बर्दाश्त नहीं होता। वही मन जिसको नाम जपना बर्दाश्त नहीं हो रहा था, विषय चिंतन में सुख मान रहा था, उसी मन को गुरु कृपा से जब गुरु मंत्र और नाम पकड़ा दिया और उसने लालसायुक्त होकर पकड़ लिया, अब वो छोड़ता नहीं। सोवत हु रसना रटे राधा कृष्ण सुनाम। नींद में पड़ा तुम्हें उपासक दिखाई दे रहा है पर उसके नाम चल रहा है, क्योंकि मन ने पकड़ लिया। जैसे स्वप्न की रचना मन ही करता है, ऐसे ही मन लग रहा है कि सुषुप्त में है पर नहीं, या तो कोई दिव्य लीला दर्शन या तदाकार वृत्ति मंत्र में, नाम में आ गया ना अभ्यास का फल। परमम पुरुषम दिव्यम याति पार्थानुचिंतयन, ये बार बार चिंतन करने का फल मिला कि चित्त ने पकड़ लिया मंत्र को, नाम को, आप कोई नहीं छुड़ा सकता। तभी तो संत जन कहते हैं जो इस अवस्था को प्राप्त है कि मेरा भजन तो अब राम करते हैं, मैं क्या भजन करूं, मेरा भजन राम करते हैं। क्यों? क्योंकि इंद्रियाणाम मनश्चास्मि, इंद्रियों में मैं मन हूं, अब मन नाम जप कर रहा है।